हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे कि त्रुटि विश्लेषण पर जो आधारित आंकिक प्रश्न है उनको सॉल्व कैसे करेंगे। जिन छात्रों ने पिछला वीडियो नहीं देखा है उनको डिस्क्रिप्शन में पिछले वीडियो की लिंक मिल जाएगी, आप वहां से जाके पिछला वीडियो देख लें, फिर इस वीडियो को कंटिन्यू करें जिससे आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन लिखा गया है, किसी स्थान पर गुरुत्वीय त्वरण का प्रमाणिक मान, प्रमाणिक मान यानी कि जो माना गया है अंतर्राष्ट्रीय स्टैंडर्ड पर, उसका मान कितना है 9.80 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ऐसा दिया गया है, तथा प्रायोगिक मान 9.65 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है। प्रायोगिक प्रतिशत त्रुटि आपको ज्ञात करनी है। देखिए, प्रमाणिक मान का मतलब ये होता है जो स्टैंडर्ड वैल्यू फिक्स की जाती है वो होता है प्रमाणिक मान, जिसको हम लोग कहते हैं वास्तविक मान। और ऑब्जर्वेशन में यानी कि प्रयोग में ये मान आ रहा है कितना, 9.65 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो आपको परसेंटेज Error निकालना है। कौन सा परसेंटेज Error निकालना है? प्रायोगिक प्रतिशत त्रुटि निकालना है। तो प्रायोगिक प्रतिशत त्रुटि के लिए आप लिखिए प्रायोगिक प्रतिशत त्रुटि इज इक्वल टू होता है, यहाँ पे आप लिखें प्रमाणिक मान, प्रमाणिक मान और यहाँ पे अप्रॉक्सीमेशन का साइन लगाएं, मतलब इसको कहते हैं उभयांतर। यहाँ पे होगा प्रायोगिक मान, प्रायोगिक मान डिवाइड बाई, यहाँ पे आप डिवाइड करेंगे किससे, यहाँ पे आपका जो प्रमाणिक मान है, प्रमाणिक मान, इससे आप डिवाइड करेंगे और इंटू करेंगे कितना, 100। तो ये है आपका प्रायोगिक प्रतिशत त्रुटि निकालने का सिस्टम। अगर आप ध्यान देंगे तो आपको ये पता चलेगा कि यही डेल्टा है। डेल्टा मतलब जैसे आप निकालते हैं delta A by A into hundred, ये आपका वास्तविक मान होता है। ये आपका कौन सा मान है, इसी को कहते हैं निरपेक्ष त्रुटि निकालना। निरपेक्ष त्रुटि जैसे आप निकालते हैं डेल्टा ए, तो वो आप कैसे निकालते हैं, आप या तो वास्तविक मान में से कौन सा मान घटाएंगे, प्रायोगिक मान, या प्रायोगिक मान में से आप जो वास्तविक मान रहेगा उसको घटा देंगे। तो इस हिसाब से जब घटाएंगे तो मॉड लगा होता है वहाँ पे, यहाँ पे मॉड नहीं लगा है, यहाँ पे उभयांतर का चिन्ह लगा है। इसका मतलब ये होता है जो ज़्यादा होगा उसी में से कम वाला घटेगा। तो यहाँ पे परसेंटेज Error इसका हो जाएगा कितना, प्रमाणिक मान आपके पास है 9.80 और इसमें से घटेगा कितना, 9.65 बाई कितना, 9.80। अब यहाँ पे इंटू 100 करें आप तो आपको मिलेगा, ये देखिए अंतर कितने का है, 15 का 0.15 आएगा, डिवाइड बाई 9.80 इंटू 100। अभी आपको मिलने वाला है ये 15 बाई nine eight zero into hundred, ये आपका एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। अभी इसको जब सॉल्व करेंगे आप तो ये लगभग हो जाएगा one five zero by nine eight, मतलब इसका वन पॉइंट ये फाइव और थ्री वन परसेंट के आसपास आएगा। ये आपका Error हो गया। तो इस तरह से आप कैलकुलेट करेंगे, बहुत इजी है। आप अगर थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा। हालांकि ये प्रायोगिक प्रतिशत त्रुटि कभी-कभी पूछता है कि क्या होता है, तो आप ये फार्मूला लिखेंगे, प्रमाणिक मान उभयांतर का चिन्ह, प्रायोगिक मान डिवाइड बाई प्रमाणिक मान। अच्छा, यहाँ पे देखिए ऑलरेडी प्रमाणिक मान इसका बड़ा है, प्रायोगिक मान छोटा है। अभी प्रायोगिक मान बड़ा अगर आ गया होता तो हम उसमें से कौन सा मान निकाल देते, प्रमाणिक मान, यानी कि ओवरऑल यहाँ पे आपको प्लस ही लेके आना है, या फिर आप यहाँ पे मॉड लगा के ये चीज़ लिखें तो भी बात वही रहेगी। तो I hope पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगर डाउट है तो आप हमें कमेंट करिएगा। अब यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन है, किसी आयत की लंबाई मापने में तीन प्रतिशत की त्रुटि और चौड़ाई मापने में दो प्रतिशत की त्रुटि होती है, तो इसके क्षेत्रफल में होने वाली त्रुटि ज्ञात करो। तो यहाँ पे आपको फार्मूला बताया गया है A is equal to A B या Y is equal to A B करके बताया गया है, यानी कि दो राशियों के गुणन में त्रुटि किस तरह से निकाली जाती है। लेकिन यहाँ पे हमें प्रतिशत त्रुटि निकालना है, तो प्रतिशत त्रुटि भी लास्ट में हमने बताया था कि हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वही चीज़ प्रतिशत त्रुटि में कन्वर्ट हो जाती है। तो उसी पर आधारित ये क्वेश्चन है। अब आयत की लंबाई जानते हैं हम लोग क्या होता है, आयत की लंबाई एल, एल में प्रतिशत त्रुटि दिया है आपको, मतलब delta L by L into hundred ये आपको दिया है, कितना दिया है, थ्री परसेंट। और चौड़ाई अगर हम बी माने, आयत की चौड़ाई कितनी मानी जा रही है बी, तो आपको क्या दिया गया है, delta B by B into hundred is equal to two percent. तो कह रहा है कि क्षेत्रफल मापने में कौन सी त्रुटि होगी, तो यहाँ से आप फार्मूला याद करें, आपको मिला था delta Y by Y into hundred, ये दो राशियों के गुणन में त्रुटि का फार्मूला हम आपको बता रहे हैं, is equal to delta A by A into hundred plus delta B by B into hundred, ये चीज़ था। और यहाँ पे मैक्सिमम Error था, ये ये आपका फार्मूला था। तो सिमिलरली यहाँ पे ये फार्मूला यूज किया जाएगा क्योंकि दो राशियों का गुणन है यहाँ पे। अब यहाँ पे आप लिखेंगे क्या, delta A by A into hundred is equal to Delta B by B into hundred, मतलब चौड़ाई को चाहे हम पहले लिखें चाहे लंबाई को लिखें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, plus delta L by L into hundred. अभी इसमें आपको Error निकालना है, चाहे मैक्सिमम निकालें चाहे डायरेक्टली Error निकालें, आएगा एक ही। तो इसमें Error आपको दे दिया गया है, मतलब इतने पूरे का मान कितना है, दो परसेंट, इतने पूरे का मान आपके पास है तीन परसेंट, ओवरऑल ऐड होके फाइव परसेंट मिलेगा। तो मतलब आपको क्षेत्रफल में जो त्रुटि मिली वो कितनी मिल गई, फाइव परसेंट। ये आपका आंसर हो जाएगा। बहुत इजी है, आप अगर ध्यान देंगे तो ये क्या है, एरिया है, एरिया में प्रतिशत त्रुटि, मतलब delta A by A into hundred पूछ रहा था, तो ये चीज़ ऐसे हो जाएगी। अब इसी पर आधारित दूसरा क्वेश्चन है, किसी आयत की लंबाई दी गई है, चौड़ाई 2.0 सेंटीमीटर है और इसके क्षेत्रफल में अधिकतम संभावित प्रतिशत त्रुटि पूछ रहा है। तो मैं इसको आपको बताता हूँ, इसे आप करिएगा और हमें इसका आंसर कमेंट करिएगा। लेकिन कमेंट किस तरह से करा करिए, जैसे ये दूसरे का सेकंड है तो आप कमेंट में अपने आंसर को लिखें, आंसर नंबर सेकंड का सेकंड, फिर इसके बाद जो आंसर रहे आपका, तो देखिए ये कैसे हो जाएगा। यहाँ पे इसकी लंबाई दी गई है L is equal to two point five centimetre और चौड़ाई इसकी है बी 2.0 सेंटीमीटर। अभी यहाँ पे आपको डेल्टा एल नहीं दिया गया है, क्योंकि अगर आप क्षेत्रफल में त्रुटि निकालेंगे तो आपको ये फार्मूला यूज करना पड़ेगा और इस फार्मूले में आपको डेल्टा एल और डेल्टा बी की वैल्यू की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो फिर आपको करना क्या है, यहाँ से डेल्टा एल निकालना है। अल्पतमांक निकालना हमने बताया था आपको, दशमलव के पहले वाले डिजिट पर या इसके पहले जितने भी डिजिट रहें उस पर आप जीरो बनाएं, दशमलव के स्थान पे दशमलव, लास्ट डिजिट पे वन। अगर डिजिट बचता है तो आप जीरो लिखें उसके बीच में, नहीं तो फिर वैसे रहने दें। जैसे यहाँ पे आपको हम एक बताते हैं, यहाँ पे मान लीजिए two point seven two three ऐसा दिया है, लास्ट डिजिट पे वन लिखिए, इसके पहले अगर कोई डिजिट बचता है उसका मान क्या है डिजिट का, इससे आपको मतलब नहीं है, उसके स्थान पे जीरो बनाएं और दशमलव के स्थान पे दशमलव, बस यहाँ पे एक जीरो लिखें। बेशक यहाँ पे बहुत सारे अंक हों उससे मतलब नहीं है। तो ये आपका हो जाएगा अल्पतमांक, इस राशि का अल्पतमांक यही हो जाएगा, यानी कि डेल्टा वाला मान। अगर ये डे-, डेल्टा में लिखना है, अगर ये एक्स है तो ये हो जाएगा डेल्टा एक्स, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर ऐसे मान दिया है 2.500, ये मान लीजिए एक्स का मान है। अब आपको डेल्टा एक्स निकालना है तो यहाँ पे लिखें डेल्टा एक्स, लास्ट डिजिट पे वन, हमने बताया था डिजिट का मान कुछ भी रहे इससे मतलब नहीं है। यहाँ पे वन और इसके लिए जीरो जीरो दशमलव के स्थान पे दशमलव एक जीरो और लगाएं, ये हो जाएगा डेल्टा एक्स का मान। इसी तरह से यहाँ पे बी का मान निकालेंगे तो इसके लिए डेल्टा बी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन। अब ये सेंटीमीटर में है तो ये भी सेंटीमीटर में होगा। अब यहाँ पे आपको यही फार्मूला यूज करना है, डेल्टा बी का मान, बी का मान सब कुछ आपको पता है। प्रतिशत त्रुटि आप निकाल के हमको इसका आंसर बताइएगा कितना आएगा। हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड है। एक वस्तु का द्रव्यमान मापने में तीन प्रतिशत तथा आयतन मापने में दो प्रतिशत की त्रुटि होती है। इस वस्तु का घनत्व मापने में न्यूनतम तथा अधिकतम त्रुटि ज्ञात करो, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसके लिए आपको क्या पता होना चाहिए, द्रव्यमान, आयतन और घनत्व में क्या संबंध है। आपको एक फार्मूला पता होगा, द्रव्यमान बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बराबर होता है आयतन गुणे घनत्व। तो यहाँ से घनत्व बराबर क्या हो जाएगा, द्रव्यमान बटे आयतन। घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा कितना, आयतन, ये हो जाएगा। अब यहाँ पे दो राशियों के भाग में त्रुटि किस तरह से निकाला गया है वो आपको पता होगा, पिछले वीडियो में देखेंगे तो पता चलेगा। जो गुणन में त्रुटि आई थी वही भाग में त्रुटि आई थी। अधिकतम में आपको क्या करना है, प्लस लगाना है, और न्यूनतम में जो चिन्ह रहेगा वैसे ही कर देना है। तो इसमें न्यूनतम और अधिकतम दोनों निकालना है। तो यहाँ पे देखिए ये कैसे हो जाएगा। घनत्व को अगर हम डी से लिखें और द्रव्यमान को यम से, आयतन को वी से लिखें, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, D is equal to M V की पावर कितना, माइनस वन। अब जब फार्मूला बनाएंगे तो यहाँ से delta D by D into hundred ये बनेगा, is equal to delta M by M into hundred. अब यहाँ पे जो पावर रहे वो आगे आ जाएगी, यानी कि माइनस यहाँ पे वन हो जाएगा इंटू कितना, delta V by V into hundred, ऐसा हो जाएगा। लेकिन ये साधारण रूप से आप लिखा। अब मैटर ये है कि यहाँ पे आपको अधिकतम और न्यूनतम निकालना है, तो न्यूनतम के लिए जो चिन्ह रहेगा वही रहेगा और अधिकतम में जो माइनस रहेगा वो प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे ये हो जाएगा मिनिमम। अब मिनिमम कितना आएगा, सबसे पहले यही कैलकुलेट कर देते हैं। इतने का मान आपको दिया गया है, इतने का मान आपको दिया गया है, तो आप रखें द्रव्यमान में तीन प्रतिशत की त्रुटि है कि तीन परसेंट और माइनस एक से मल्टीप्लाई करेंगे कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, तो यहाँ पे माइनस कितना हो जाएगा टू परसेंट, तो ओवरऑल आपको मिलेगा कितना वन परसेंट। ये आपका मिनिमम परसेंटेज Error हो जाएगा किसमें, डेंसिटी में, घनत्व में। अब मैक्सिमम में क्या होगा, मैक्सिमम में आपको निकालना है delta D by D into hundred और यहाँ पे लिखना है मैक्स, तो जो सिंबल माइनस होता है वो प्लस हो जाता है, तो यहाँ से आपको मिलेगा delta M by M into hundred plus delta V by V into hundred, ये बनेगा। तो यहाँ पे आप मान रखेंगे three percent plus two percent equal to five percent, ये आंसर हो जाएगा। यहाँ पे बहुत इजी है, देखिए सबसे पहले चाहे वो डिवाइड में हो या मल्टीप्लाई में, तो आप उसको कन्वर्ट कर लीजिए किसमें, गुणा में। और गुणा में आप जानते हैं कि जब भी हम फार्मूला डिराइव करेंगे, जैसा कि हमने बताया है कि गुणन में किस प्रकार त्रुटि निकाली जाती है, तो वो आपको ऐसे ही मिलेगा प्लस के साथ में। अगर यहाँ पे आप देखें पावर है तो वो पावर आगे आ जाती है। जैसे यहाँ पे एक बताता हूँ मैं, जैसे A is equal to A B square है। अब आपको ए में प्रतिशत त्रुटि निकालना है तो ये बन जाएगा delta A by A into hundred is equal to delta A by A into hundred. अब यहाँ पे प्लस ये पावर आगे आ जाएगी two delta B by B, ये आपकी प्रतिशत त्रुटि हो जाएगी। चाहे इसको आप अधिकतम बोल लें चाहे प्रतिशत त्रुटि ही बोलें, दोनों का मान सेम ऐसे ही रहेगा, क्योंकि अधिकतम भी निकालेंगे तो भी यहाँ पे आप मैक्स लिखेंगे, कोई चेंजिंग होगी नहीं। अगर मान लीजिए ये पावर माइनस होती, जैसे मान लें यहाँ पे हमको एक और दिया गया y is equal to A B C की पावर माइनस थ्री, वाई में प्रतिशत त्रुटि आपको निकालनी है, एक बार अधिकतम एक बार न्यूनतम, तब आप क्या करेंगे, delta y by y into hundred is equal to, यहाँ से आपको मिलेगा डेल्टा ए बाई ए, जो गुणा रहेगा वो प्लस हो जाएगा। यहाँ पे प्रतिशत त्रुटि निकाल रहे हैं तो हर एक के साथ में सौ से गुणा, plus delta B by B into hundred. अब यहाँ पे पावर थ्री है लेकिन माइनस में है तो माइनस थ्री यहाँ पे हो जाएगा into delta C by C into hundred. अगर मिनिमम बोला होता या कुछ नहीं बोला होता, प्रतिशत त्रुटि निकालना होता तो यही रहता। मिनिमम बोला होता तो आप ऐसे करके यहाँ पे मिनिमम लिख देते, लेकिन कोई चेंजिंग इधर नहीं करते। जो माइनस है वो माइनस रहेगा, जो प्लस है वो प्लस रहेगा। अगर इसने बोला होता कि हमें प्रतिशत त्रुटि निकालना लेकिन मैक्सिमम वाला, तो यहाँ पे delta y by y into hundred और आप यहाँ पे लिखते मैक्स, ओवरऑल फार्मूला यही रहता, बस जहाँ पे माइनस है वो प्लस हो जाता। तो delta A by A into hundred plus delta B by B into hundred plus three delta C by C into hundred. ये कैसे निकलता है ये सारी कहानी हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं, आप वहाँ पे जाके देखेंगे तो आपको सारी बातें समझ में आएंगी कि किस प्रकार से गुणन या भाग में त्रुटियाँ निकलती हैं या घातांक में किस प्रकार से त्रुटि निकालते हैं, सब कुछ वहाँ पे बताया गया है। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। इस टाइप के क्वेश्चन को निकालने के लिए सबसे पहले आपको जो बोला जाए उसका फार्मूला पता होना चाहिए। आप अगर फार्मूला नहीं जानेंगे तो क्वेश्चन को सॉल्व करना पॉसिबल नहीं होगा। अब यहाँ पे देखिए, किसी गोले की त्रिज्या मापने में तीन प्रतिशत की त्रुटि होती है, पृष्ठीय क्षेत्रफल तथा आयतन मापने में त्रुटि क्या होगी। तो यहाँ पे आप देखिए, गोले की त्रिज्या अगर आर है तो आर के मापने में कितने प्रतिशत की त्रुटि है, तीन प्रतिशत की। तो मतलब ये आपको दिया है delta R by R into hundred is equal to three percent ये आपको दिया है। अब गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन मापा जाता है, इसमें जो प्रतिशत त्रुटि हो रही है ये आपको निकालना है। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र आप जानते होंगे, गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है A is equal to four pi R square. ये पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र है, लेकिन ए में आपको प्रतिशत त्रुटि निकालना है। तो आप एक चीज़ और ध्यान रखें, अगर किसी फार्मूले में कोई नियतांक का मान आता है, जैसे फोर पाई हुआ, पाई हुआ या और कोई कांस्टेंट आए, के आए या और कोई कांस्टेंट ले लिया जाए, तो आप इस कांस्टेंट को त्रुटि निकालते समय छोड़ देंगे, जैसा कि यहाँ पे अभी किया जाएगा। जैसे मान लीजिए ये हो जाएगा क्या, delta A by A into hundred is equal to four pi हट जाएगा अपने आप, इसको लेना नहीं है, हटा दीजिए, क्योंकि ये पूरा पूरा क्या है, कांस्टेंट है, मतलब नियतांक है, चार और बाईस बटा सात ये नियतांक है, इसको आप हटाएंगे तो यहाँ पे बचा आर स्क्वायर, तो दो आगे आ जाएगा और आर स्क्वायर में delta R by R into hundred हो जाएगा। तो इसी में प्रतिशत त्रुटि निकालना है। अब यहाँ पे ये मान हो जाएगा दो गुणे आर में प्रतिशत त्रुटि ऑलरेडी दिया है थ्री परसेंट, तो तीन दुनाई छः परसेंट, ये बहुत इजी है। अब इसी तरह से अगर आयतन में निकालेंगे तो गोले के आयतन का सूत्र होता है we is equal to कितना, फोर बाई थ्री पाई आर क्यूब. अब देखिए भी में प्रतिशत त्रुटि निकालना है, लेकिन सूत्र में ये इतना मान क्या है, नियतांक है, इसको भी छोड़ देंगे। फिर इसके बाद इसका फार्मूला बनाएंगे क्या, delta V by V into hundred, यही आपको निकालना है। और इसका मान हो जाएगा क्या, अब ये हो जाएगा three into delta R by R into hundred. ये थ्री क्यों हुआ, क्योंकि पावर थ्री है। अब यहाँ पे हो जाएगा थ्री इंटू इतने का मान आपको दिया गया है थ्री परसेंट, तो यहाँ पे थ्री परसेंट रखें तो ये हो जाएगा कितना, नाइन परसेंट। बहुत इजी है, आप अगर ऐसे करेंगे तो बहुत ही सिंपल है। परसेंटेज Error बहुत इजी चैप्टर है, ऐसा समझिए आप। बस आप कॉन्सेप्ट क्लियर रखें तो बहुत आसानी से आप सारे क्वेश्चन हल कर पाएंगे। अगर आपको डाउट है तो मैंने बोला कि आप हमें ज़रूर कमेंट करें, हम उसको दूर करने का पूरा प्रयास करेंगे। अब ये देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड है, किसी घन की भुजा मापने में दो प्रतिशत की त्रुटि होती है, आयतन मापने में प्रतिशत त्रुटि कितना है, ये आपको निकालना है। ये आप खुद से निकालेंगे और हमें कमेंट करेंगे। आप जानते हैं कि घन की भुजा क्या होती है, ए होती है। एक घन है और इसकी भुजा कितनी मानी जाती है, ए, मतलब ऐसे कुछ आपका घन बना होगा। अब इसके आयतन मापने में कितने प्रतिशत की त्रुटि है ये आपको निकालना है। घन का आयतन होता है v is equal to क्या, ए क्यूब। अब यहाँ पे अगर इसके संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल को भी पूछ लिया जाता कि घन के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल को मापने में कितने प्रतिशत की त्रुटि होगी, तो ये भी आप हमें बताइएगा। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल मापने में कितने प्रतिशत की त्रुटि होगी, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल में प्रतिशत त्रुटि ये आपको बताना है। और किसमें प्रतिशत त्रुटि बताना है, आयतन में। दोनों का फार्मूला आप लिख लीजिएगा, फिर इसके बाद कैलकुलेट हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर में सेकंड वाला पार्ट आप हमें करके बताएंगे। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है। अब ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा ठीक ठाक है। एक विद्यार्थी ए बी सी राशियों को मापकर उनसे सूत्र S is equal to A B square by C की पावर थ्री द्वारा एस का मान ज्ञात करता है। यदि ए बी तथा सी में क्रमशः एक प्रतिशत, दो प्रतिशत तथा तीन प्रतिशत की त्रुटियां हैं तो एस के मान में अधिकतम तथा न्यूनतम संभावित प्रतिशत त्रुटि ज्ञात करनी है। अभी हमने एक सिस्टम बताया आपको y is equal to A B square C की पावर माइनस थ्री करके, पीछे अभी हमने बताया सेम टाइप का फार्मूला ये है। अब यहाँ पे आपको S में प्रतिशत त्रुटि निकालना है, तो सबसे पहले इसको प्रतिशत त्रुटि के फार्मूले में कन्वर्ट करेंगे। तो इसका पहला वाला हो जाएगा यहाँ पे एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, पहले आप इसको इसी रूप में लिखें, ये हो जाएगा ए बी स्क्वायर सी की पावर माइनस थ्री। तो अधिकतम प्रतिशत त्रुटि और न्यूनतम प्रतिशत त्रुटि दोनों पूछा है। अधिकतम के लिए मैक्स यूज करेंगे, जो माइनस होगा उसको प्लस करेंगे, और न्यूनतम के लिए जो माइनस रहेगा वो माइनस रहेगा। तो यहाँ से हो जाएगा delta S by S into hundred is equal to delta A by A into hundred plus, देखिए पावर यहाँ पे दो है बी के लिए तो दो आगे आ जाएगा, delta B by B into hundred minus three delta C by C into hundred. ये आपका हो जाएगा कौन सा, मिनिमम वाला। अब मैक्सिमम वाला क्या हो जाएगा, delta S by S into hundred, यहाँ पे हो जाएगा मैक्स, और ये हो जाएगा delta A by A into hundred plus two delta B by B into hundred. अब ये माइनस है, ये प्लस हो जाएगा, plus three delta C by C into hundred. अब मान रखेंगे, इतने पूरे का मान दिया गया है कितना, एक परसेंट, इतने पूरे का मान दो परसेंट है, और इतने का मान कितना है, तीन परसेंट है, दो परसेंट है, एक परसेंट है, यहाँ पे ऐसे दिया गया है। अब आप जब इसका कैलकुलेट करेंगे तो one percent plus two into two percent minus three into three percent. अब देखिए दो दुनाई चार, चार एक पाँच, और पाँच में से जब तीन त्रिक्का नौ करेंगे तो ओवरऑल आएगा कितना, माइनस फोर परसेंट। लेकिन त्रुटि माइनस नहीं होती है, ये आपको याद रखना है, त्रुटि माइनस नहीं होती है, इसलिए ये फोर परसेंट ही आएगा। यहाँ पे माइनस फोर का मतलब Error उसमें फोर परसेंट का पॉसिबल है। यहाँ पे अगर इसने न्यूनतम ना बोला होता तो ये सब ठीक ठाक था, लेकिन न्यूनतम का मतलब यहाँ पे माइनस फोर परसेंट अगर आया तो आप उसको फोर परसेंट ही लिखिए, माइनस मत यूज करिए। हालांकि घटाने उटाने के बाद यहाँ पे नौ में से अगर आप पाँच घटाएंगे तो माइनस चार ही आएगा, लेकिन आप उसको प्लस के साथ में लिखिए, मॉड लगा है यहाँ पे, तो चार परसेंट आपका हो जाएगा। घटाने के बाद कितना, चार परसेंट का। ये देखिए मॉड जो लगा होता है ये प्लस में ही उसको सिंबलाइज करता है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक परसेंट और प्लस लगाएंगे two into two percent plus three into three percent, ये हो जाएगा नाइन और ये हो जाएगा फोर परसेंट में सब रहेंगे, और ये हो जाएगा फिर वन परसेंट। ओवरऑल आपका आएगा फोर्टीन परसेंट, कितना, फोर्टीन परसेंट। तो अधिकतम और न्यूनतम निकल गया। अब इसका दूसरा वाला पार्ट देखिए, इसमें दिया गया है यदि आर वन बराबर इतना है, ओम में है ये, और आर टू का मान इतने ओम का है, तो श्रेणी क्रम व समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध आपको ज्ञात करना है। श्रेणी क्रम के लिए सूत्र आपको ये दिया गया है और समांतर क्रम के लिए ये दिया गया है, लेकिन इसमें आपको त्रुटि के साथ में, क्योंकि आर वन आर टू का मान त्रुटि के साथ में है, तो तुल्य प्रतिरोध जो आएगा वो भी त्रुटि के साथ में ही आएगा। ये इसका आर वन का एक्चुअल मान ये है, और जो अल्पतमांक वाला मान होता है यानी कि जिसे डेल्टा आर वन कह सकते हैं, वो कितना है, प्लस माइनस थ्री, मतलब आर वन का मान एक सौ तीन या फिर सत्तानवे दोनों हो सकता है। इसी तरह से आर टू का मान दो सौ चार या एक सौ छियानवे दोनों हो सकता है, क्योंकि ये आपका Error है। तो उसी तरह से आपको किसमें, आर एस में Error और आर पी में Error निकालना है, लेकिन इसी फॉर्म में निकालना है। तो आप यहाँ पे देखें, ये बहुत इजी है। इस वाले फार्मूले का जब यूज करेंगे तो बहुत इजी हो जाएगा। आप R one plus R two का मान रख के ऐड कर दें, मतलब कितना, हंड्रेड प्लस माइनस कितना, थ्री, ये ओम में रहेगा, फिर प्लस लगाएंगे टू हंड्रेड प्लस माइनस फोर, इतना ओम हो जाएगा। ये वाला मान इस वाले मान में जुड़ेगा, एक्चुअल मान जो है, तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड, और ये थ्री इस फोर के साथ में जुड़ेगा और प्लस माइनस बीच में लगा रहेगा, तो ये हो जाएगा कितना, सेवन, इतना ओम। ये किस में Error आया, आर एस में। अब आप इस फार्मूले से जब चलेंगे तो पहले आप आर पी का मान निकालें। किसका मान निकालें, आर पी का, क्योंकि यहाँ से अभी एग्जैक्टली आप ऐसा कुछ करके प्लस माइनस नहीं निकाल सकते हैं। अभी आप देखिए हम इसको कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा वन बाई कितना, R P is equal to L C M जब लेंगे यहाँ पे आप, तो R one plus R two by R one into R two हो जाएगा। ये हो जाएगा R one plus R two by कितना, R one into R two, या यहाँ से आपको आर पी का मान मिलेगा कितना, R one R two by कितना, R one plus R two. अभी हमने बताया कि आर वन का एक्चुअल मान ये है, ये तो इसका Error है, और आर टू का एक्चुअल मान ये है, ये इसका Error है। तो वही मान आर वन आर टू का यहाँ पे रखा जाएगा, कौन सा, एक्चुअल मान। तो ये हो जाएगा हंड्रेड इंटू टू हंड्रेड बाई कितना, हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड। तो यहाँ से आपको मिलेगा कितना, टू हंड्रेड, दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, नीचे बचेगा थ्री।
या इसको आप लिख सकते हैं आरपी का मान 67.7 के आसपास आएगा, इतना ओम। ये आपका किसका मान हो जाएगा, आरपी का मान हो जाएगा। अब जब आरपी का मान आपको मिल गया है तो आपको अब निकालना है आरपी का जो Error वाला मान है वो निकालना है। तो वो निकालने के लिए क्या करना है, one by R P is equal to one by R one plus one by R two के दोनों पक्षों का अवकलन करने पर, अवकलन करने पर, अवकलन किस प्रकार से होता है, बहुत सारे सूत्र हैं इसके, लेकिन एक हम यहाँ पे आपको बताते हैं। देखिए, जैसे अंश और हर में कोई मान है तो अवकलन का सूत्र है, जब आप निकालेंगे d d x of y, suppose ये वाई का मान है और एक्स के सापेक्ष आपको करना था, तो या जिसके सापेक्ष आपको करना होता है उसके हिसाब से आप काम करेंगे तो हो जाएगा हर गुणे अंश का माइनस अंश गुणे हर का। हर क्या है आपका बी, और अवकलन किसका होगा, ए का, माइनस, मैंने बोला हर गुणे अंश का माइनस अंश गुणे हर का, अंश गुणे यहाँ पे लिखेंगे हर का अवकलन, और यहाँ पे पूरे का बटा क्या होता है, हर का स्क्वायर, ये ऐसा हो जाता है। और किसी संख्या का जब अवकलन होता है एक, जैसे मान लीजिए यहाँ पे है, तो इसका मान होता है जीरो, तो यहाँ पे उसी हिसाब से जब अवकलन किया जाएगा तो आएगा कितना, डेल्टा आर पी बाई कितना, आर पी का square is equal to delta R one by कितना, आर वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे आपको मिलेगा इसी तरह से डेल्टा आर टू बाई कितना, आर टू का स्क्वायर। अच्छा, ये कैसे मिला, यहाँ पे हम आपको बताते हैं। जैसे मान लीजिए वन बाई आर पी का हमने किया, अब इसका करेंगे हर गुणे अंश का, तो हर का मान कितना है आर पी और अंश यानी कि एक है, इसका करेंगे हो जाएगा जीरो माइनस, मैंने बोला हर गुणे अंश का हो गया, अब अंश गुणे हर का होगा, अंश गुणे हर का यानी कि डी डी यहाँ पे समथिंग जो भी होगा, आप जिसके सापेक्ष कर रहे हैं आर के सापेक्ष कर रहे हैं, तो यहाँ पे कितना होगा, यहाँ पे आपका हो जाएगा आर पी ठीक है ना, बाई कितना, हर का स्क्वायर यानी कि आर पी का स्क्वायर। तो ये वाला पार्ट जीरो हुआ, यानी कि इसको आप लिखेंगे डी डी आर और क्या आर पी, यानी कि जो होता है जैसे रेजिस्टेंस है तो रेजिस्टेंस के सापेक्ष इसका अवकलन हो रहा है, आर है तो आर के सापेक्ष होगा, यक्स है तो यक्स के सापेक्ष होगा। अभी आप बेसिक यही जानें। अब यहाँ पे इसको आप लिख सकते हैं क्या, इसको लिख सकते हैं डेल्टा आर पी, इसको आप पूरे को, जैसे यहाँ पे सपोज मैंने लिखा D D X of Y, तो आप इसको लिख सकते हैं डेल्टा वाई, जो यहाँ पे होगा उसी का डेल्टा करके। तो यहाँ पे देखिए माइनस में वो चीज़ बची, लेकिन अब माइनस में अगर इधर बची है तो माइनस में तो ये भी आएगा, माइनस में ये भी आएगा, तो माइनस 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 सब कैंसिल हो जाएगा, फिर से प्लस में सब मिलेगा। तो इस तरह से इसका अवकलन हो गया। अब यहाँ पे आपको इसका मान अभी चाहिए क्योंकि आपके पास ये वाला मान आ चुका है। किस फॉर्म में लिखने के लिए, इस फॉर्म में लिखने के लिए ये वाला मान फैक्ट वाला जो एग्जैक्ट होता है वो आ गया है आपके पास कितना, 67.7। अब यहाँ पे इसका मान निकालने के लिए आप इसको ट्रांसफ़र कर दें तो आप इसको कन्वर्ट करके लिख सकते हैं delta R P is equal to क्या हो जाएगा, R P by R one का square into delta R one. क्या हमने किया, देखिए आर पी इधर आएगा मल्टीप्लाई करेगा, लेकिन ये स्क्वायर में है, ये भी स्क्वायर में है, तो ये यहाँ पे मल्टीप्लाई होता, लेकिन ये स्क्वायर में ही एक बार शिफ्ट कर दिया गया, आर पी और आर वन के साथ में स्क्वायर लगा दिया गया। अब इसको थोड़ा सा यहाँ पे लिख दिया गया, कोई मतलब नहीं है, अंतर कोई नहीं होगा। अब इसी तरह से यहाँ पे भी इसका मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा आर पी बाई कितना आर टू, इतने का whole square into delta R two. अब आपके पास सारे मान हैं, आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। आर पी का मान है 67.7 और आर वन का मान आपके पास है, देखिए आर वन का मान है 100, आर टू का मान है कितना 200, तो ये हो जाएगा 100 का स्क्वायर और डेल्टा आर वन का मान है तीन, तीन और यहाँ पे हो जाएगा 67.7 डिवाइड बाई आर टू का मान आपके पास है कितना 200 अभी हमने बोला, और इतने का होल स्क्वायर इंटू कितना, अब यहाँ पे डेल्टा आर टू का मान है आपके पास 4। आप इसको सॉल्व करके हमें बताइएगा कि इसका आंसर कितना आएगा, यानी कि ये आपको मिलेगा क्या, डेल्टा आर पी का मान। जब डेल्टा आर पी का मान मिल जाएगा तो वही वाला मान इसके साथ में प्लस माइनस करके, मतलब आपको जो समांतर क्रम में तुल्य प्रतिरोध मिलेगा वो आपका हो जाएगा R P is equal to नया आर पी जो मेजरमेंट के बाद मिला वो आपका हो जाएगा 67.7 प्लस माइनस ये वाला जो आर पी का मान आएगा।
डेल्टा आर पी। तो ये आप हमें कैलकुलेट करके बताइएगा कि कितना आया। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है। यदि प्रतिरोध R is equal to V by I, जहां V का मान दिया गया है तथा I का मान दिया गया है, तो प्रतिरोध परिकलन में अनिश्चितता निर्धारित करो। तो कोई दिक्कत नहीं है, फार्मूला आपको दिया गया है, आप लिखें R is equal to क्या है V, इसको आप लिख सकते हैं I की पावर कितना माइनस वन, ऐसा लिख सकते हैं आप। लेकिन आप प्रतिरोध परिकलन में अनिश्चितता जब निर्धारित करेंगे तो वो अधिकतम के साथ में निर्धारित करें, ना कि न्यूनतम के साथ में। हालांकि इसने सिर्फ डेल्टा आर का मान पूछा है, तो आप पहले प्रतिशत त्रुटि निकाल लें, बहुत इजी हो जाता है इसके बाद। तो यहाँ से delta R by R into hundred और यहाँ पे लिखें क्या, max is equal to delta V by V into hundred. अभी हमने बोला जब मैक्स होगा तो ये प्लस होगा, अधिकतम आप निकाल के बताइए। जब ऐसा कुछ ना बोला रहे अधिकतम या न्यूनतम, तो आप हमेशा अधिकतम ही निकालिए। तो यहाँ से आपको हो जाएगा डेल्टा वी बाई वी हो चुका है, तो यहाँ पे delta I by I into hundred हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब यहाँ पे आपके पास देखिए V का एक्चुअल मान ये है और डेल्टा वाला मान ये है, इसी तरह से I का एक्चुअल मान ये है, डेल्टा वाला मान ये है। तब यहाँ से आपको मिलेगा ये five by hundred into hundred plus zero point two by कितना टेन इंटू हंड्रेड, ये हो जाएगा। अब यहाँ पे हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे मिला फाइव परसेंट और यहाँ पे ये कैंसिल आउट हुआ, अब ये आपको हो जाएगा प्लस टू परसेंट। ओवरऑल आपको कितना मिला सेवन परसेंट। सेवन परसेंट ये आर में प्रतिशत त्रुटि है, आर में प्रतिशत त्रुटि है, लेकिन डेल्टा आर का मान कितना है, जो आर का मान होगा उसी का आप सात प्रतिशत निकाल दें। आर का मान कितना आएगा, आर इज इक्वल टू आपके पास है वी बाई आई, तो वी का एक्चुअल मान आपके पास है कितना हंड्रेड, आई का मान कितना है टेन, तो आप यहाँ से निकालेंगे तो आएगा ये टेन ओम। अब टेन ओम का सात प्रतिशत आप अगर जब निकालेंगे तो R delta R is equal to आपको मिल जाएगा कितना, इतने का सात प्रतिशत, दस का सात प्रतिशत, तो ये कैंसिल हो जाएगा, आपको मिलेगा जीरो पॉइंट सेवन ओम। आप रेजिस्टेंस को अगर इस रूप में लिखना चाहें तो आर इज इक्वल टू आपको मिलेगा कितना, दस प्लस माइनस जीरो पॉइंट सेवन, और यहाँ पे लिखें ओम। और आर में प्रतिशत त्रुटि ये है, हालांकि इसने प्रतिशत त्रुटि तो बोला नहीं था, तो जब इस तरह से बोलेगा तो आप आर और डेल्टा आर दोनों का मान निकालेंगे और इस फॉर्म में व्यक्त करेंगे। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा।
अब यहाँ पे सेकंड वाला पार्ट है जो आपको करना है, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन हम बता चुके हैं। ए का मान, बी का मान, सी का मान दिया है। वाई में अधिकतम और न्यूनतम प्रतिशत त्रुटि ज्ञात करनी है। फार्मूला आपका ये है, तो फार्मूला क्या बनेगा आपका, delta Y by Y into hundred. Minimum के लिए यहाँ पे हम पहले लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा three into delta A by A into hundred plus delta B by B into hundred, और यहाँ पे हो जाएगा minus two delta C by C into hundred. ये फार्मूला बनेगा, ये आपका मिनिमम का हो जाएगा। अब मैक्सिमम जब निकालेंगे तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा। बाकी सबका डेल्टा वाला मान कैसे निकलेगा अभी हमने बताया। जैसे डेल्टा सी सपोज आपको निकालना है, लास्ट डिजिट पे वन, जितने डिजिट बच रहे हैं जीरो, दशमलव के स्थान पे दशमलव, इधर एक जीरो, ये डेल्टा सी का मान हो गया। डेल्टा बी का मान क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन, और डेल्टा ए का मान हो जाएगा जीरो पॉइंट वन। आप सारा मान यहाँ पे रख के कैलकुलेट करेंगे तो आपको y में अधिकतम और न्यूनतम प्रतिशत त्रुटि मिल जाएगी। आप इसको सॉल्व करके हमें कमेंट करिएगा। सतवां क्वेश्चन भी आपको ही करना है, जैसा कि अभी हमने बताया छठवें का पहला सेम टाइप सतवां है और इसको भी आप सॉल्व करेंगे। विस्थापन आपको दिया है और क्या दिया है, समय भी इसमें दिया गया है कि कितना समय लगा है विस्थापन करने में। तो वेग के परिकलन में त्रुटि आपको ज्ञात करनी है। तो वेग बराबर होता है क्या, वेग मतलब v बराबर होता है विस्थापन बटा समय। तो v में आप पहले त्रुटि परिकलित करना है आपको, तो आप पहले प्रतिशत त्रुटि चाहे निकालना पड़े या ना पड़े आप निकाल दीजिए। तो आप निकालेंगे क्या, डेल्टा वी बाई वी, यहाँ पे we bolt नहीं वेग है, इंटू हंड्रेड, ये आपका फार्मूला बनेगा। और अगर कुछ ना बोला जाए तो आप मैक्सिमम निकाल के बताइए, क्योंकि अधिकतम या न्यूनतम इसने बोला नहीं है। यहाँ से फिर आपको मिल जाएगा क्या, delta D by D into hundred plus delta T by T into hundred, ये हो जाएगा। अब डेल्टा डी का मान आपके पास है, वो क्या है, ये आपका विस्थापन था जिसको यस से इसने डिनोट किया, हमने डी लिख दिया है तो कोई बात नहीं है। डेल्टा डी का मान आपके पास है फाइव और डी का मान आपके पास है कितना, टू हंड्रेड। डेल्टा टी का मान आपके पास है कितना, जीरो पॉइंट टू, और टी का मान आपके पास है ट्वेंटी। ये वाला मान यहाँ पे रखेंगे, परसेंटेज Error आ जाएगा। फिर वो परसेंटेज Error जो आएगा वो आप नोट कर लीजिएगा। सपोज एक्स परसेंट आ गया। अब यहाँ से v का एक्चुअल मान निकालिएगा d बाई टी से। D का मान ये है और t का मान ये है, तो आएगा v का मान कितना, 10। अब 10 का जितना भी परसेंट ये रहेगा वो निकाल दीजिएगा, वो आपका किसका मान हो जाएगा, डेल्टा v का। अब डेल्टा v का मान भी आपको पता चल गया, तो v का एक्चुअल मान क्या, जो आपके पास यहाँ पे मान आएगा यानी कि 10 और प्लस माइनस कितना, जो भी यहाँ पे आप कैलकुलेट करेंगे जीरो पॉइंट समथिंग, वो वाला मान इस तरह से रखेंगे तो v का परिकलन में जो Error होगा वो मिल जाएगा आपको। तो आई होप सारे कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर ये लेक्चर आपको पसंद आया है तो लेक्चर को लाइक करें, शेयर करें। अगर किसी पॉइंट पे आपको डाउट है तो आप हमें ज़रूर कमेंट करें। तो अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे कुछ और इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स का। तब तक के लिए धन्यवाद।